A very good morning to all of you. मैं संदीप गुप्ता नालंदा अकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया कमीशन, जिसमें लोक सेवा आयोग का ही हम दूसरा पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। जो क्वेश्चन रह गए थे या जो उसमें नहीं हो पाए थे उन्हें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन्हें हम इस वीडियो में ख़त्म कर देंगे ऑलमोस्ट। और हर एक क्वेश्चन से संबंधित जानकारी भी मैं आपको इसी में प्रोवाइड कराऊंगा। और दोस्तों, यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, साथ ही bell icon भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना होने पाए। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति किन दो परिस्थितियों में राष्ट्रपति किन दो परिस्थितियों में संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त कर सकता है? ठीक है, अब दोस्तों कार्यवाहक अध्यक्ष क्या होता है? तो देखिए होता क्या है कि जो भी सदस्य, मान लीजिए अध्यक्ष जो है, अध्यक्ष का जो पद है, जो यूपीएससी का जो अध्यक्ष है, चेयरपर्सन है, उसका पद अध्यक्ष किसी भी कारण से पद पे नहीं होता है और वो पद खाली होता है, तब उनके सदस्यों में से किसी एक सदस्य को उस पद पे बैठा दिया जाता है थोड़े समय के लिए, मतलब उसका सिर्फ कार्य करने के लिए, ना कि उस पद पे वो सही तरीके से नहीं आया, ना ही उस पद पे अध्यक्ष बनाया, सिर्फ उस समय तक के लिए जब तक अध्यक्ष पद पे नहीं, तब तक अध्यक्ष का कार्य करने के लिए किसी सदस्य को उसके पद पे बैठा दिया जाता है। तो वो पूछ रहा है क्वेश्चन कि पहली बात तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि कौन बैठाता है, तो राष्ट्रपति बैठाता है। किन परिस्थितियों में बैठाता है, ये हमारा क्वेश्चन। अब हमें ये देखना है कि किन परिस्थितियों में वो इसे बैठाता है। आपके ऑप्शन है, जब अध्यक्ष का पद रिक्त हो, बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका ये दोस्तों। दूसरा, जब अध्यक्ष अनुपस्थित हो, बिल्कुल, क्योंकि जब अनुपस्थित हो तो भी रिक्त हो जाता है। कई बार बिना अनुपस्थित भी पद रिक्त होता है कि उसका चयन ही नहीं हो पाया कि मौन मुख्य कौन होगा, तो उसमें जब पद रिक्त होता है तो उस समय पे भी क्या होता है कि जो लोक सेवा आयोग का सदस्य होता है उसे कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त कर दिया जाता है जब तक उसकी नियुक्ति ना हो जाए। ये तीसरा पॉइंट है, जब अध्यक्ष अपना काम करने में समर्थ ना हो, बिल्कुल वो किसी भी कारण से होता है, फीवर हो, बीमार हो, फैमिली फंक्शन हो या किसी और कारण से यदि काम करने में समर्थ नहीं हो पा रहा है, तो इस तीनों कारणों में क्या होता है कि संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य को राष्ट्रपति कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त कर दिया जाता है। क्योंकि आपके तीनों ही ऑप्शन सही हैं तो आपका सही ऑप्शन क्या हुआ इसमें दोस्तों? आपका इसमें सही ऑप्शन हुआ डी, उपरोक्त सभी, यानी इन तीनों ही परिस्थितियों में राष्ट्रपति जो होता है वो लोक सेवा आयोग के सदस्य को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त कर देता है। तो आपका क्या ऑप्शन सही है? आपका ए ऑप्शन दोस्तों इसमें, सॉरी आपका डी ऑप्शन इसमें सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य को किन परिस्थितियों में हटा सकता है? राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य को किन परिस्थितियों में हटा सकता है? आपके ऑप्शन है, अगर वह दिवालिया घोषित हो गया हो, बिल्कुल सही है। अपने कर्तव्य से बाहर किसी अन्य कार्य में नियोजित हो, बिल्कुल सही है। यदि यूपीएससी का अध्यक्ष अथवा सदस्य अपने कार्य के अलावा किसी और कार्य में भी नियोजित है जहां से वह पैसा ले रहा है, जहां से वह इनकम जनरेट कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी उसे पद से हटाया जा सकता है। मानसिक या शारीरिक रूप से अक्षम हो, बिल्कुल, यदि मानसिक या शारीरिक रूप से वो काम करने में अब समर्थ नहीं रहा, कार्य करने में अब सक्षम नहीं रहा, तो भी उसे पद से हटाया जा सकता है। तो इस प्रकार आपका क्या ऑप्शन सही हुआ? आपका ऑप्शन सही हुआ दोस्तों डी, यानी कि उपरोक्त सभी। राष्ट्रपति यानी कि राष्ट्रपति जो है वो यूपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्य को इन तीनों ही परिस्थितियों में उनके पद से हटा सकता है। तो आपका क्या ऑप्शन सही है? आपका डी ऑप्शन इसमें दोस्तों सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है?
सुप्रीम कोर्ट द्वारा जाँच के बाद दोषी पाए जाए, दोषी पाए गए संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को हटाने की बात राष्ट्रपति किस प्रकार लागू होती है? ठीक है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा जाँच के बाद दोषी पाए गए संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को हटाने की बात राष्ट्रपति पर किस प्रकार लागू होती है? आपके ऑप्शन है बाध्यकारी, यानी ये यदि ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट जाँच करता है यूपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्यों की किसी भी चीज़ पे दोषी पाए जाने पर, तो जब वो जाँच करता है तो वो जो सलाह देता है राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति पर कैसी होती है? वो बाध्यकारी होती है, अबाध्यकारी होती है, उसके स्वाभाविक पर निर्भर करता है कि वो हटाए ना हटाए, किस टाइप का होता है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। बाध्यकारी होती है, अबाध्यकारी होती है, स्वविवेक पर निर्भर होता है, इनमें से कुछ नहीं। तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट द्वारा दी गई यह सलाह सुप्रीम राष्ट्रपति पर कैसी होती है? बाध्यकारी होती है। यदि सुप्रीम कोर्ट ने सलाह दी है कि उन्हें इस तहत, इसके तहत पद से हटाया जाना चाहिए, तो उसे राष्ट्रपति को फिर पद से हटाना ही पड़ेगा। लेकिन यदि सुप्रीम कोर्ट कहता है कि ठीक है, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, इतना बड़ा कोई क्राइम नहीं है, इन्हें पद से नहीं हटाया जाना चाहिए, तो फिर राष्ट्रपति उन्हें नहीं हटाएगा। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट की सलाह मानने के लिए क्या है? बाध्य है, बाध्यकारी सलाह है उसकी। ठीक है, तो आपका ए ऑप्शन इसमें दोस्तों सही है। ये अबाध्यकारी भी नहीं है, ना ही राष्ट्रपति के स्वाभाविक पर निर्भर करता है, तो ये तो गलत हो ही गया, इनमें से कुछ नहीं है ना, तो आपका ए ऑप्शन इसमें सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में बात संविधान का कौन सा अनुच्छेद करता है? अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में बात संविधान का कौन सा अनुच्छेद करता है? आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 312, अनुच्छेद 313, अनुच्छेद 315 या फिर अनुच्छेद 314। तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों ए, अनुच्छेद 312, यानी कि आर्टिकल थ्री थ्री वन टू में यूपीएससी या अखिल भारतीय सेवाओं, सॉरी अखिल भारतीय सेवाओं, यूपीएससी नहीं, अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में बात कही गई है, तो आपका ए ऑप्शन इसमें सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के वेतन भत्ते संसद के किस निधि पर निर्भर करते हैं, किस निधि पर भारित होते हैं? भारत है ये, ठीक है, किस निधि पर भारित होते हैं? तो संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्यों के वेतन भत्ते संसद के किस निधि पर भारित होते हैं? आपके ऑप्शन आकस्मिक निधि, संचित निधि, दोनों पर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है संचित निधि। किस पे? संचित निधि पर भारित होते हैं, यानी संघ लोक सेवा यानी यूपीएससी के जो अध्यक्ष और सदस्य होते हैं उनके वेतन एवं भत्ते दोनों ही संचित निधि पर भारित होते हैं, यानी उनमें कोई भी आकस्मिक कटौती नहीं की जाएगी। एक बार उनकी ज्वाइनिंग हो जाती है, एक बार वो अपने कार्य पद को ग्रहण कर लेते हैं, तो पद को ग्रहण करने के बाद उनके पद में या उनके किसी भी प्रकार के वेतन या भत्ते में या विशेष अधिकार में किसी भी प्रकार की आकस्मिक कटौती नहीं की जाएगी। ठीक है, तो वो कहाँ पे भारित होते हैं? संचित निधि पर भारित होते हैं, इसलिए ठीक है, ताकि वो स्वतंत्रता पूर्वक निर्णय ले सकें और सही तरीके से कार्य कर सकें, ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी के साथ में। तो इस प्रकार आप ये संचित निधि पर भारित होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? संघ लोक सेवा आयोग निम्नलिखित में से किन मामलों पर सरकार को सलाह देता है? ठीक है, संघ लोक सेवा आयोग निम्नलिखित में से किन मामलों पर सरकार को सलाह देता है? आपके ऑप्शन अनुशासन, अनुशासनात्मक मामलों पर बिल्कुल देता है, पदोन्नति देने से मना करने पर बिल्कुल देता है, वेतन वृद्धि देने से इनकार करने पर बिल्कुल देता है। तो आपका सही ऑप्शन क्या हुआ दोस्तों? जब क्योंकि तीनों ही सही हैं तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा डी, है ना, हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी कि यूपीएससी जो है वो निम्नलिखित मामलों पर, यानी इन सभी मामलों पर सरकार को सलाह देता है। अब <clears throat> किसके लिए?
तो जो भी आईएएस आईपीएस होते हैं या जो भी यूपीएससी द्वारा चयनित होते हैं लोग, जो भी यूपीएससी द्वारा चयनित होते हैं, उन चयनित कैंडिडेट्स जो चयनित होकर गए हैं यूपीएससी से, उन चयनित कैंडिडेट्स के लिए या उनके संबंध में ये सारी सलाह देता है, जैसे अनुशासनात्मक मामलों पर, पदोन्नति देने से या उससे मना करने पर, वेतन वृद्धि करने या उनसे मन का मना करने पर, इन सभी मामलों में जो यूपीएससी सेलेक्ट होकर गए हैं उनके लिए ये सलाह देता है। तो आपका सही ऑप्शन क्या हुआ? आपका सही ऑप्शन हुआ दोस्तों डी, ठीक है, यानी कि सभी पे नहीं, लेकिन जो यूपीएससी से सेलेक्ट हुए हैं वहाँ पे फिर यूपीएससी उनके लिए सलाह सरकार को दे सकता है या देता है। आपका डी ऑप्शन इसमें सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संयुक्त लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी की बात संविधान के किस अनुच्छेद में कही गई है? ठीक है, अभी हमने देखा अखिल भारतीय सेवाओं की बात कहाँ कही गई थी, तो अखिल भारतीय सेवाओं की बात कही थी अनुच्छेद 312 में। कहाँ पे? अनुच्छेद 312 में। अब पूछ रहा है कि ये यूपीएससी सॉरी जॉइंट लोक जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है, देखिए एक तो होता है यूपीएससी यानी संयुक्त लोक सेवा आयोग वो, ठीक है, UPSC union public service commission, एक होता है आरपीएससी यानी राज्य सॉरी एसपीएससी, ठीक है, एक होता है एसपीएससी यानी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, एक होता है जेपीएससी, जेपीएससी इसका मतलब होता है जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन। इसका मतलब होता है कि जब कोई दो राज्य आपस में सहमत हो जाते हैं और उन दोनों राज्यों के लिए एक कॉमन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी एक कॉमन आयोग बना दिया जाता है, लोक सेवा आयोग बना दिया जाता है, तो उसे कहते हैं जेपीएससी, ठीक है। यानी कि तीन प्रकार के हो गए, यूपीएससी, स्टेट पीएससी, यूपीएससी केंद्र का हो गया। यदि स्पेसिफिक किसी राज्य भर का है तो हो गया स्टेट पीएससी यानी उस स्पेसिफिक राज्य का पीएससी। और जब दो राज्यों ने आपस में मिलकर एक, एक कॉमन आयोग बनाया है, लोक सेवा आयोग बनाया है, तो उसे कहेंगे जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि जेपीएससी। तो ये पूछ रहा है जेपीएससी आयोग की बात संविधान के किस अनुच्छेद में कही गई है। आपके ऑप्शन क्या क्या है? आपके ऑप्शन है तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह ए, तीन सौ पंद्रह दो, तीन सौ पंद्रह तीन। तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों सी, तीन सौ पंद्रह दो, यानी कि जेपीएससी की बात कहाँ कही गई है, तो जेपीएससी की बात की गई है तीन सौ पंद्रह दो में, ठीक है। तो आपका इसमें ए सी ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग की क्षेत्र का दायरा बढ़ाने का अधिकार किसे? ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों कि यूपीएससी के क्षेत्र का दायरा बढ़ाने या घटाने का अधिकार किसे होगा। आपके ऑप्शन है संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर किसी को भी नहीं। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों ए, संसद, यानी कि यूपीएससी के क्षेत्र को बढ़ाना घटाना ये सारा किसका कार्य होगा? ये सारा का सारा कार्य संसद के पास होगा। इसका अधिकार संसद के पास होगा, वो चाहे तो उसके अधिकार को बढ़ा सकती है, चाहे तो उसके अधिकार को हटा सकती है। अधिकार से क्या मतलब, यानी उसके कार्य क्षेत्र में कुछ और अन्य सेवाओं को जोड़ सकती है या कुछ अन्य सेवा या फिर कुछ सेवाओं को वहाँ से निकाल के बाहर कर सकती है, ठीक है। तो ये उसका कार्य क्षेत्र को बढ़ाना या घटाना कहलाता है। तो ये अधिकार किसे है? ये अधिकार हमारी संसद को है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूपीएससी और जेपीएससी का अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? ठीक है, यूपीएससी और जेपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? आपके ऑप्शन है केवल राष्ट्रपति, तो गलत है, ठीक है, केवल राज्यपाल, ये भी गलत हो जाएगा, राष्ट्रपति राज्यपाल, राज्यपाल राष्ट्रपति, तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा बी, क्योंकि हमने पहले यूपीएससी की बात की है फिर जेपीएससी, तो यूपीएससी करता है राष्ट्रपति, इसकी करता है राज्यपाल गवर्नर, तो पहले क्या आएगा प्रेसिडेंट फिर गवर्नर, तो पहले प्रेसिडेंट फिर गवर्नर, ना कि पहले गवर्नर फिर प्रेसिडेंट, ठीक है। तो ये दोनों तो गलत ही हो गए, ए जी। तो आपका सही ऑप्शन क्या हुआ? आपका सही ऑप्शन हो गया बी, यानी कि राष्ट्रपति और राज्यपाल, इन दोनों के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति करते हैं, यानी यूपीएससी के केस में हमारे राष्ट्रपति और जेपीएससी के केस में हमारे राज्यपाल। तो आपका क्या ऑप्शन सही है? आपका बी ऑप्शन दोस्तों सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की हटाने की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में वर्णित है? ठीक है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को हटाने की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में वर्णित है? आपके ऑप्शन है तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह, अनुच्छेद तीन सौ सोलह, अनुच्छेद तीन सौ सत्रह या फिर अनुच्छेद तीन सौ अठारह। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? इसका सही ऑप्शन है दोस्तों सी, अनुच्छेद तीन सौ सत्रह। ठीक है, तो उनको हटाने की प्रक्रिया कहाँ पे वर्णित है? उनके हटाने की प्रक्रिया तीन सौ सत्रह अनुच्छेद में वर्णित की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग हर वर्ष अपने कार्यों की रिपोर्ट किसे सौंपता है? ठीक है, ये भी आपको पता ही होगा। तो संघ लोक सेवा आयोग अपनी रिपोर्ट किसे सौंपता है? आपके ऑप्शन है संसद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बी, उप सॉरी राष्ट्रपति। संस जो यूपीएससी है वो हर वर्ष अपनी रिपोर्ट सौंपता है यूपीएससी को, और फिर जो राष्ट्रपति है उसका एक कार्य होता है कि उस रिपोर्ट को वो संसद के समक्ष रखवाए। ठीक है, ये राष्ट्रपति का कार्य होता है कि वो उसे संसद के फिर समक्ष रखवाए और संसद के फिर समक्ष उस रिपोर्ट को रखा जाता है। ठीक है, तो आपका इसमें बी ऑप्शन सही है दोस्तों, संसद नहीं है बल्कि राष्ट्रपति के पास दी जाती है और फिर राष्ट्रपति उसे संसद के समक्ष रखता है, तो आपका बी ऑप्शन इसमें सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को अखिल भारतीय सेवा एक केंद्रीय सेवा के संबंध में कोई नया या अखिल भारतीय सेवा या केंद्रीय सेवा के संबंध में यदि कोई नया नियम बनाने के लिए उस प्रावधान को संसद के समक्ष कितने दिन तक रखना पड़ता है? ठीक है, मान लीजिए राष्ट्रपति को कोई नई भारतीय सेवा या अखिल भारतीय सेवा बनानी है तो उसके लिए जो प्रावधान बनाया जाएगा उसे संसद के समक्ष पहले कितने दिन के लिए रखना पड़ेगा, संसद के सामने कितने दिन के लिए पहले रखना पड़ेगा? आपके ऑप्शन क्या क्या है? सात दिन, चौदह दिन, तीस दिन या फिर साठ दिन। तो दोस्तों तो सही ऑप्शन क्या है? इसका सही ऑप्शन है बी, यानी कि चौदह दिन, यानी कि राष्ट्रपति को कोई भी नई सेवा सृजन करने से पहले उस प्रस्ताव को, उस संबंधित प्रस्ताव को संसद के समक्ष कम से कम चौदह दिनों के लिए तो रखना पड़ेगा। क्या? कम से कम चौदह दिनों के लिए रखना पड़ेगा। तो आपका इसमें बी ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को हटाने की प्रक्रिया का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? ठीक है, इनके अध्यक्ष को हटाने एवं का की प्रक्रिया का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? आपके ऑप्शन क्या है? आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 317, अनुच्छेद 318, अनुच्छेद 319, अनुच्छेद 320। तो आपको बता चुका हूँ दोस्तों, दोबारा क्वेश्चन आ गया है ये। तो आपका ऑप्शन क्या है सही इसमें? अनुच्छेद 317। तो आपका ए ऑप्शन दोस्तों इसमें सही होगा, यानी कि अनुच्छेद 317 के तहत यूपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्यों को हटाने की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है कि उन्हें किस प्रकार से हटाया जा सकता है। ठीक है, तो उन्हें वैसे ही हटाया जाता है जैसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जाता है। इनके खिलाफ पहले जांच आती है, यदि वो सही फिर उसके उसके लिए फिर एक सुप्रीम कोर्ट की कमेटी गठित की जाती है, वो उसकी जांच करती है, यदि वो जांच सही पाई जाती है, उसमें जांच वो दोषी पाए जाते हैं तो फिर उन्हें वो राष्ट्रपति को रिकमेंड करता है और फिर राष्ट्रपति उन्हें पद से हटा देता है। एक पूरी प्रोसेस होती है हटाने की। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, संघ लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? आपके ऑप्शन दिल्ली, प्रयागराज, कोलकाता, मुंबई। तो आपका सही ऑप्शन है दोस्तों बी, दिल्ली। यानी कि यूपीएससी कहाँ पर स्थित है? तो यूपीएससी दिल्ली में स्थित है। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? यूपीएससी दिल्ली में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की पदावली एवं त्यागपत्र की बात किस अनुच्छेद में कही गई है? ठीक है, पदावधि एवं त्यागपत्र की बात किस अनुच्छेद में कही गई है? आपके ऑप्शन अनुच्छेद तीन सौ सोलह, अनुच्छेद तीन सौ सोलह एक, अनुच्छेद तीन सौ सोलह दो, अनुच्छेद तीन सौ सोलह तीन। तो सही दोस्तों इसका सही ऑप्शन है डी, अनुच्छेद तीन सौ सोलह तीन, यानी कि यूपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्यों की पदावधि एवं त्यागपत्र की बात अनुच्छेद तीन सौ सोलह तीन में कही गई है। तो आपका इसमें सी ऑप्शन सही है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज के लिए इतना ही। कल हम फिर मिलते हैं एक नए कमीशन, एक नए आयोग के साथ में, जिसमें कल हम राज्य लोक सेवा आयोग को पढ़ेंगे और उसके संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन्हें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। I hope कि वीडियो आपको ये पसंद आई दोस्तों। यदि आपको वीडियो बिल्कुल भी पसंद आई हो, जरा ही पसंद आई तो इसे प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और साथ ही bell icon भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना होने पाए। अपना ख्याल रखें, अपने अपने परिवार का ख्याल रखें और अच्छे से पढ़ाई करें, मन लगा के पढ़ाई करें और जल्दी से जल्दी सिलेक्शन लें और सफल हों। धन्यवाद। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में।